Friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ लंच बॉक्स की रेसिपी। स्कूल खुलने वाले हैं, अपने बच्चों के लिए या फिर बड़ों के लिए रोज़ अलग अलग तरह की चीज़ें बनाई। तो आज मैं आपके लिए सात तरह के लंच बॉक्स लेकर आई हूँ। तो ये LunchBox Ideas ट्राई ज़रूर करना। फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिए हैं तीन उबले हुए आलू, जिसे हमने हल्का सा मैश कर लिया है। अब आपको चाहिए एक पैन में दो चम्मच भर के आपको घी लेना है और गर्म हो जाए तो इसमें डालना वन थर्ड स्पून जीरा, वन थर्ड स्पून आपको राई लेनी है। इन चीज़ों को भून लेना है। उसके बाद में आपको लेना है वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर, ताकि कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। फिर आप इसको हल्का सा मिक्स करना और फिर आप इसमें डाल देना ये आलू जिसे हमने मैश करके रखा है। ध्यान रखिएगा आलू के ना ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए। आप इसको हल्का सा इस तरीके से मिक्स करना, फ्लेम को रखना आप मीडियम। फिर हम इसमें सभी ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर अभी आप फ्लेम को लो कर देना और यहाँ पर आपको डालना है लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालना है वन फोर्थ स्पून सारे मसाले लिए हैं। धनिया पाउडर हमने लिया है, साथ में ये आमचूर पाउडर हमने लिया है और ये है गरम मसाला और ये हमने लिया है नमक स्वाद अनुसार। आप ना टेस्ट मेकर ले लेना जो भी आपको पसंद हो। तो आप नूडल्स वाला ले सकते हो, किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, मैगी है, नॉर है, मैगी टेस्ट मेकर भी आप ले सकते हो, वो भी काफ़ी दिन चल जाता है। तो वो आप थोड़ा सा डाल देना वन फोर्थ स्पून जितना। सभी चीज़ों को अच्छे से आप मिक्स कर लेना और बस दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर आपको इससे अच्छे से मिक्स करना है और भूनना है। आलू के बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए, बट आप उसे मैश भी मत करना, तो इस तरीके से होने चाहिए। तो यहाँ पर ये आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। सिंपल है, टेस्ट बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर हमने लिया है गेहूं का आटा, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी ना अजवाइन भी डाल सकते हो और पानी डाल के आपको सिंपली इसका डो लगाना है, जैसे रेगुलर में घर में आप डो लगाते हो। बट कभी भी आप आटा लगाते हैं ना तो उसके लिए ध्यान रखना, आप आटे को ना नीड हमेशा अच्छे से करना। तो पराठे हों या रोटी हो अच्छे बनते हैं। हल्का सा ऑयल या घी लगाकर आप इसको रख देना, आठ दस मिनट के लिए सेट हो जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, बनाने से पहले भी इसको हल्का सा नीट करना है। इससे ना रोटी हो या पराठे मुलायम बनते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया है। अब इसमें से एक पेड़ा आपको लेना है, ये इस तरीके से। अब हमें इसको बेल कर तैयार करना है। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा सूखा आटा लेना है, इस तरीके से डस्ट करना है और सिंपली इसे बेल कर तैयार करना है।
और आप जैसे रेगुलर में पराठे बनाते हो ना, वैसा ही आपको इसे बनाना है। तो बेल कर हमने इसे तैयार कर लिया है। अब इसे हम तवे पर डालेंगे। तो यहाँ पर तवे पर डाल देते हैं। और जैसे ही एक साइड में इस तरीके से आपको थोड़ा सा ये बबल्स दिखने लगे ना, फ्लेम को आप मीडियम रखना और इस पर लगा देते हैं घी और सेक लेते हैं। आप चाहें जैसे आप ऑयल में बनाते हो या बटर में, वैसे बटर में नहीं करना, बहुत धुआँ होता है, घी से भी धुआँ होता है, बट बच्चों के लिए घी के पराठे तो बनाना। बाकी आपकी चॉइस है, आप जैसे भी रेगुलर में पराठे बनाते हो अपने घर पर वो आप वैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा पहला पराठा अच्छे से सिक कर तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम एक और पराठा बनाएंगे। तो आप लंच बॉक्स में जितने पराठे रखते हो उतने ही रखना, पर ये गारंटी है कि पराठा फिनिश होकर आएगा। तो यहाँ पर ये हमारा दूसरा पराठा भी सिक कर तैयार हो गया है। अब आपको क्या करना है, पराठा पर लगाना थोड़ा सा टमाटो केचप या सॉस, ज़्यादा नहीं लेना है, हल्का सा बस उसका फ्लेवर आ जाना चाहिए। और इसे अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड कर देना। और उसके बाद में जो आलू का मसाला हमने बना के रखा है ना, वो आपको हाफ पोर्शन में रखना है ताकि आप उसे इजीली फोल्ड कर पाएँ। अच्छा, यहाँ पर मैं इसे इस तरीके से बना रही हूँ। वैसे आप चाहें तो इसी तरीके से केचप लगाना और बीच में आप आलू का मसाला लगाना और आप उसे रोल कर देना। तो ये भी प्रोसेस है, इसे आपको रखने में और बच्चे को या बड़े को खाने में कंफर्ट रहे वैसे आप इसको पैक कर सकते हैं। साथ में आप बच्चे की पसंद के हिसाब से कोई भी फ्रूट रख सकते हैं, जैसे मैंने पपाया रखा है। अच्छा, ध्यान रखना पराठा और फल एक साथ नहीं खाने हैं। फ्रूट ब्रेक में फ्रूट्स खाए जाएंगे और लंच ब्रेक में ये पराठा। पराठे के साथ में सैलेड खा सकते हो, फ्रूट्स आप नहीं खा सकते हो। तो ये हो गया है तैयार। अब सेकंड रेसिपी बनाते हैं। हम बनाएंगे मिनी उत्पम, जो दिखने में भी अच्छा लगता है। एक कप एक कटोरी सूजी ले लेना और आधा आपको दही लेना है, जितना सूजी उसका आधा दही, और नमक लेना वन फोर्थ स्पून या फिर स्वाद अनुसार। तो हल्का सा इसको मिक्स करने के बाद में आप यहाँ पर डालना पानी। अच्छा, पानी ना एक साथ ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा डालना, आधा कप जितना पानी डालना। फिर आप इसको अच्छे से ना मिक्स कर लेना ताकि ये दाने नहीं बनने चाहिए, सूजी के लम्स नहीं बनने चाहिए। तो बस आपको ये याद रखना है, अच्छे से बस इसको मिक्स कर लेना। फिर सिंपली आपको इसे रेस्ट के लिए रखना है। अच्छा, यहाँ पर क्या होगा ना, जब आप इसको रेस्ट के लिए रखोगे तो सूजी ना जितना आपने उसका पानी डाला है ना वो और एब्जॉर्ब करती है, बट एक साथ फिर भी नहीं डालना है। दस मिनट के लिए रखना। और आपको चाहिए यहाँ पर सब्जियाँ। तो सब्जियों में शिमला मिर्च है, टमाटर, पत्ता गोभी, गाजर हमने ली है।
सब्जियां हमने बराबर क्वांटिटी में ली हैं और बारीक कट करके ली है। गाजर को कद्दूकस करना ध्यान रखना। अब इससे भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर 10 मिनट हो गए हैं। ये देखिए ठीक हो गया है ना, इसने पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लेना है वन फोर्थ स्पून बेकिंग सोडा या फिर आप एक शैशे यहाँ पर इनो ले सकते हैं। उसके ऊपर डाल देना थोड़ा सा पानी और सिंपली आप इसको मिक्स करना। अच्छा, यहाँ पर ना इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए, जैसे आप इडली का बैटर बनाते हो ना उससे थोड़ा सा थिक होना चाहिए बस, ज़्यादा थिक मत करना, बट जितना आप इडली के लिए बनाते हो ना उससे थोड़ा सा थिक बस। मिक्स अच्छे से कर लेना। दो तीन मिनट के लिए आप इसको अच्छे से मिक्स करना। यदि आप मिक्स नहीं करोगे ना तो जहाँ जहाँ सोडा रह जाएगा ना वहाँ वहाँ ब्राउन स्पॉट रह जाएगा। तो मिक्स करने के बाद में आप इसमें डालना वन थर्ड स्पून काली मिर्च का पाउडर। वैसे ये ऑप्शनल है, बट लाल मिर्च की जगह आप काली मिर्च यूज़ करोगे ना तो वो स्पाइसी भी नहीं रहता है, टेस्ट भी अच्छा आता है और काली मिर्च अच्छी भी होती है। अब यहाँ पर ये जितनी भी वेजिटेबल्स हैं ना इसे आप मिक्स कर लेना ताकि आपको बाद में ना अलग-अलग डालने में दिक्कत नहीं होगी। ये हो गया है। तवे पर आपको डालना है ऑयल। मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और आपको सिंपली बैटर लेना है, इस तरीके से डालना है, हल्का सा टैप करना, फैलाना नहीं इसको, अपने आप सेट हो जाता है ये। बैटर भी ज़्यादा नहीं डालना है, हाफ आपको डालना है इस तरीके से। फ्लेम को रखना लो टू मीडियम। और जो सब्जियां हैं ना ये इसके ऊपर लगा देते हैं। यहाँ पर ना आप यदि अनियन यूज़ करना चाहते हैं तो अनियन को भी कट करके यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सब्जियाँ हमने लगा दी हैं, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और अब आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर सिकने देना। जैसे ही ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा ना तभी आप इसको पलटना और हल्का सा प्रेस कर देना। थोड़ा बहुत सब्जियां हट सकती हैं बट कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा उसको सेट होना पड़ता है। तो पलट देना, उसके बाद में हल्का सा प्रेस कर देना तो जो वेजिटेबल्स है ना वो अच्छे से सेट हो जाएंगी। तो यहाँ पर ये देखिए आपको इसे दोनों ही साइड से थोड़ा सा इस तरीके से गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। तो यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट बैच सेक कर तैयार हो गया है। देखिए ये तो था एक तरीका। अब मैं आपको दूसरा एक और तरीका बताऊंगी। आपको क्या करना है, वेजिटेबल्स ज़रूरत के हिसाब से डाल के और इसमें ना थोड़ा सा पानी ऐड करना, क्योंकि जो इस तरीके से वेजिटेबल्स डाल के बनाते हैं ना वो थोड़ा सा पतला रहता है उसके कंपेयर में, ज़्यादा पतला मत करना। और इसे भी आप इसी तरीके से थोड़ा सा डालना, हल्का सा टैप करना।
आप चाहे पहले वाले तरीके से बनाएं, चाहे आप दूसरे वाले तरीके से बनाएं। आपको ध्यान रखना है कि जो तवा है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और एकदम कम भी नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। और जैसे हमने पहले बनाया था, इस तरीके से डालने के बाद में हल्का सा ऑयल करने के बाद में दोनों ही साइड से अच्छा कलर आने तक आप इसको सेक लेना। तो ये पहला तरीका। दूसरा तरीका आपको जो भी आसान लगे ना वैसे आप बना सकते हैं। और आप इसे कोकोनट चटनी या फिर टमाटो केचप या सॉस के साथ में रख सकते हैं। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। सूजी में ज़ीरो परसेंट फैट होता है और इसमें वेजिटेबल्स भी हैं, तो ट्राई आप ज़रूर करना, पसंद आएगा। तो यहाँ पर हम बनाएंगे लौकी के पराठे। तो आधा हमने लौकी या घी, आप इसे जो भी कहें वो ले ली है। वॉश हमने इसे पहले कर लिया था। अब सिंपली आपको इसका छिलके को इस तरीके से हटाना है और आप जितने चाहें उतने घिया का बना सकते हैं। मैंने हाफ लिया है। आपको क्या करना है, इसे जो थिक वाला रहता है ना उसमें आपको इसे कद्दूकस करना है। यहाँ पर हमने घिया को कद्दूकस कर लिया है। अब इसका ये जो सॉफ्ट पोर्शन रहता है ना उसे आप हटा देना। आप चाहें तो इसे सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये जो बीज वाला रहता है वो सॉफ्ट रहता है, इसे आपको नहीं करना है। तो अब यहाँ पर हम इसमें डालेंगे नमक। तो वन फोर्थ स्पून नमक, लाल मिर्च पाउडर और साथ में जाएगी हल्दी। तो यहाँ पर आपको लेना है धनिया पाउडर और ये जीरा आपको लेना है आधा चम्मच और आपको लेना है आमचूर पाउडर। साथ में यहाँ पर आप लेना गरम मसाला और एक चम्मच इसमें जाएगा घी। अब यहाँ पर ना आपको इसे मिक्स करना है। देखिए यहाँ पर मैं आपको ना हींग डालना बताना भूल गई थी, तो मैंने बाद में डाली है, बट आप अभी इसमें हींग डाल देना। तो आप लेना यहाँ पर चार पिंच हींग। अब यहाँ पर हमने लिया है गेहूं का आटा। तो इतने में ना आपका डेढ़ से दो कप आटा लग जाता है। तो आप एक साथ ज़्यादा ना डालें, पहले आपको आटा डाल के इसमें मिक्स करना है क्योंकि घिया में ना पानी भी काफ़ी रहता है। तो यहाँ पर हमने टोटल दो कप आटा इसमें डाल दिया है। आप ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी की छींटें लगाकर को इसका डो लगाना है। तो हम हींग भूल गए थे, तो हींग अब हमने डाल दी है इसमें। मिक्स कर लेंगे उसे भी इस तरीके से ना, तो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारा डो लग चुका है। ध्यान रखना नीड अच्छे से कर लेना और डो को ना थोड़ा सा हार्ड रखना, बाद में वो खुद ही सॉफ्ट हो जाएगा। दस मिनट के लिए रखना। उसके बाद में आपको सिंपली इसके पेड़े बनाने हैं, सूखा आटा डस्ट करना है और इसे आपको बेल कर तैयार करना है। ज़रूरत के हिसाब से आप सूखा आटा ले सकते हैं और इसे इस तरीके से बेल कर तैयार करना। तो यहाँ पर ये पराठे को हमने बेल कर तैयार कर लिया है। अब आपको इसे सेकना है। तो अब इसे हम तवे पर डाल देते हैं और जैसे आप रेगुलर पराठे बनाते हो वैसे ही आपको इसे सेक कर तैयार करना है। ऑयल में या फिर आप घी में जैसे भी बनाते हो बना सकते हो। अब जो भी बच्चे या बड़े घिया नहीं खाते हैं वो ये पराठे आराम से खा सकते हैं।
तो यहाँ पर ये हमारा पहला पराठा सिक कर तैयार हो गया है। तो ये देखिए, एकदम बढ़िया सॉफ्ट बनता है ये पराठा बहुत। तो यहाँ पर दूसरा पराठा भी हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। फुल फ्लेम मत रखना पराठा बनाते वक्त और लो भी मत रखना, मीडियम फ्लेम पर बनाया करें तो अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर हम इसे रखेंगे दही के साथ में। देखिए, आपके पास ऑप्शनल है, आप चाहे तो टमाटो केचप के साथ में रख सकते हैं और चाहे तो दही के साथ में रख सकते हैं। अब दही ना केचप से तो ज़्यादा हेल्दी होता ही है। में आप कुछ मसाले डाल दें, जैसे आप रायते में डालते हो, सफ़ेद नमक है, साथ में जैसे काला नमक है, और ये थोड़ी सी ना हींग डाल देना, और इसमें जाएगा ये जीरा पाउडर, साथ में आप डाल देना पुदीने का पाउडर, और लास्ट में इसमें जाएगी थोड़ी सी ये हल्की सी लाल मिर्च। और ये रहे जी पराठे, इस तरीके से रखना तो दिखने में भी अच्छे लगेंगे और टेस्ट तो अच्छा इसका है ही। वैसे आप चाहे तो केचप के साथ में रख सकते हैं, बट जैसे आप केचप पैक कर सकते हैं वैसे आप दही भी थिक दही रखना, आराम से इसको पैक कर सकते हैं। क्योंकि मैं पर्सनली बहुत रेयर केचप रखती हूँ, मैं दही के साथ में मोस्टली रखती हूँ अलग अलग तरह के पराठे। तो यहाँ पर हम बनाएंगे veg upma. के लिए आपको चाहिए गाजर, जिसे आप बारीक कट कर लेना। थोड़ा सा आपको चाहिए मटर, तो ये फ्रोज़न मटर है, पहले से निकाल के रख ली है। कड़ी पत्ता और आपको चाहिए मूंगफली दो बड़ा चम्मच। और यहाँ पर आप लेना एक कप सूजी। सबसे पहले क्या करना है, कढ़ाई में आप इसी तरीके से डाल देना ये सूजी, जिसे आपको ड्राई रोस्ट करना है। आपको ऑयल घी वगैरह कुछ नहीं डालना है, हल्का सा बस इसका गुलाबी कलर हो जाए ना तब तक आपको इसे भूनना है। फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखना। और यहाँ पर देखिए हल्का सा इसका एक कलर चेंज हो गया है ना, बस इतना ही आपको इसे करना है। आपको कढ़ाई में लेना है दो चम्मच भर के घी, गर्म होने देना। फिर इसमें डाल देना आप एक चम्मच उड़द की दाल बिना छिलके वाली, और एक ही चम्मच आपको लेनी है चने की दाल। दोनों ही दालें आपको बराबर लेनी है। और यहाँ पर ना फ्लेम को आप लो ही रखना। और जो मूंगफली है ना वो इसमें डाल देते हैं। फ्लेम को आप लो ही रखना और लो फ्लेम पर ही आपको इसे हल्का सा इसका जो ब्राउन कलर आ जाएगा ना उतना होने तक आपको इसे सेकना है। तो जैसे ये होने लगे ना आप इसमें डाल देना राई, जो आपको लेनी है वन थर्ड स्पून। जैसे ये दाल और मूंगफली होने वाली हो ना तब आप राई डालना। यदि आप स्टार्टिंग में राई डाल दोगे ना तो उसका जो टेस्ट है ना वो अच्छा नहीं आएगा। और भूनना आप लो फ्लेम पर ही, क्योंकि ये ना चीज़ें फिर जल्दी जलने भी लगती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए कलर चेंज हो गया है दाल का भी, मूंगफली का भी।
और अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। तो आप देखेंगे चटकने लगा है। सी ऐसे होने लगे ना, तभी आपको ये गाजर और मटर इसमें डाल देनी है। तो गाजर को ना थोड़ा सा कोशिश करना छोटा छोटा कट करने की, जिससे वो इजीली गल जाए और हो भी जाती है। इतना देर इसको पकने में नहीं लगती है और ना ही मटर को। ये और भी जल्दी हो जाए तो उसके लिए आप इसमें डाल देना नमक। नमक यहाँ पर जितना उपमा बनकर तैयार होगा ना, हमने उस हिसाब से इसमें डाल दिया है। यदि कम रहता है तो बाद में आप डाल सकते हैं, बट एक साथ ज़्यादा नहीं डालना। तो हल्का सा आप इसको मिक्स करना और होने देना। आप चाहें तो इसमें ना आलू भी डाल सकते हैं, चाहे तो आप उबला हुआ आलू डाल सकते हैं, चाहे तो आप कच्चे आलू को कट करके, जैसे आप पोहे वगैरह के लिए कट करते हो और ऑयल में आप उसको फ्राई करके यूज़ करते हो, वैसे कर सकते हो। अनियन भी आप इसमें डाल सकते हो, वो दाल वगैरह के साथ में डाल देना। एक हरी मिर्च डाल दी है हमने इसमें। तो हरी मिर्च ना आप सबसे लास्ट में डालना और हल्का सा ही उसको भूनना। फ्लेम को ना आप लो टू मीडियम रखेंगे ना तो यहाँ पर ये चीज़ें ना तीन से चार मिनट में पककर तैयार हो जाती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए गाजर भी मटर दोनों ही अच्छे से हो गए हैं। तो आपको इसमें पानी ऐड करना है। देखिए जैसे आपने एक कटोरी या एक कप सूजी ली है ना, उससे तीन गुना यानी कि तीन कप या तीन कटोरी पानी आपको लेना है। क्योंकि सूजी का जो आप उपमा बनाते हो ना तो तो वो अपने से तीन गुना बनकर तैयार होती है। तो जैसे ही आप इसमें पानी डाल देंगे, उसके बाद में यहाँ पर आप लेना वन फोर्थ स्पून काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, बट डालोगे तो टेस्ट भी अच्छा आता है और काली मिर्च लाल मिर्च से काफ़ी अच्छी रहती है। कलर ज़रूर इसका एकदम से वाइट नहीं होगा, बट टेस्ट बहुत अच्छा होगा। काली मिर्च की वजह से थोड़ा सा कलर चेंज होता है, बट कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपको इसमें डालनी है सूजी। अच्छा, सूजी ना जब पानी गर्म होने लगे ना तब आपको डालनी है और डालते ही आपको इसे लगातार चलाना है। और आपको इसे जैसे जैसे चलाते जाएंगे ना, आप देखेंगे ये थिक होती जाएगी। अब आप फ्लेम को मीडियम कर देना, बीच बीच में इसको चलाना, एक साथ ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें लम्स नहीं बनेंगे, बस अब ये धीरे धीरे पकती जाएगी और ये थिक होती जाएगी। तो यहाँ पर ये देखिए पहले से थिक हो गई है, बट आपको इसे अभी और पकाना है। तो फिर ये पाँच से सात मिनट में मीडियम फ्लेम पर हो जाती है। पानी जब गर्म होना तभी आप उसमें सूजी डालना। उससे होता क्या है, सूजी का जो दाना है ना वो अच्छे से फूलता है और ये उपमा ना इसका दाना ना खिला खिला बनता है, जो खाने में ना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए परफेक्ट इसका टेक्सचर आ गया है और टेस्ट ना बनाकर देखना, जैसे भी आप बनाते होंगे ना वो प्रोसेस आप भूल जाओगे और इस प्रोसेस से बनाओगे तो फटाफट से बन जाता है ये। आप चाहें तो सूजी को ना पहले से हल्का सा रोस्ट करके रख सकते हो, जो आप बनाएं तो इसे तुरंत इस तरीके से बना सकते हो। तो यहाँ पर हमने इसे सर्व कर लिया है। साथ में हमने फ्रूट्स में रखा है यहाँ पर एप्पल फ्रूट्स ब्रेक के लिए। बाकी ये एक परफेक्ट हेल्दी मील है, इसमें वेजिटेबल्स भी हैं, टेस्ट भी अच्छा है।
तो आप इसे अपने घर पर ब्रेकफास्ट में या फिर लंच बॉक्स में बनाकर रख सकते हो। सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर वेज मेयोनीज सैंडविच। सैंडविच सभी को बहुत पसंद आती है, बट उसे हेल्दी बनाती है। तो यहाँ पर हमने टमाटर लिया है जिसके बीज निकाल के बारीक कट कर लिए हैं, पत्ता गोभी ली है, साथ में हमने गाजर लिया है जिसे कद्दूकस कर लिया है इस तरीके से। और यहाँ पर हमने लिया है खीरा जिसे हमने छोटा छोटा कट कर लिया है। सेम प्रोसेस से शिमला मिर्च को भी हमने बारीक कट कर लिया है। इन सभी चीज़ों में आप देखेंगे जो पत्ता गोभी है ना, वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है बस, बाकी सारी चीज़ें आपको बराबर लेनी है। अब यहाँ पर ना मैं आपको एक प्रोसेस बताती हूँ। एक बाउल में ना आप सारी सब्जियाँ डाल देना। देखिए, आप ये वाली जो सैंडविच बनाते हो ना, तो थोड़ी देर बाद क्या होता है, वो सैंडविच ना एक थोड़ा सा वैसी हो जाती है जैसे पानी जैसी, मतलब वो जो उसकी जो वेजिटेबल्स वगैरह होती है ना, टेस्ट चेंज हो जाता है, पानी पानी सा रह जाता है। बट अब से ऐसा नहीं होगा। सब्जियाँ बाउल में डालने के बाद ना उसमें आधा चम्मच इस तरीके से नमक डाल देना, मिक्स कर देना। फिर मैं आपको बताती हूँ दस मिनट बाद इसमें क्या होगा। आपको ना ये देखिए इस तरीके से चेक करना, बेस में ना पानी आ जाता है, जो इसका एक्स्ट्रा जो, क्योंकि जितनी भी हमने सब्जियाँ ली है ना सभी में अच्छे अमाउंट में पानी रहता है। अब ये यदि ब्रेड के साथ में रहेगा तो सोचिए ब्रेड कैसी हो जाएगी। तो आपको इसे इस तरीके से प्रेस करके इसके पानी को अलग करना है और ये जो वेजिटेबल्स है ना उसे आपको अलग बर्तन में रखना है। यहाँ पर ये इस तरीके से, तो हम सारी सब्जियों को इसी तरीके से कर लेंगे। और पानी मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए कितना पानी है ये। बस आपको ये प्रोसेस ज़रूर करना है। इस तरीके से ना सुबह से शाम तक सैंडविच रखोगे ना कुछ नहीं बिगड़ेगा, जैसे रखोगे वैसे ही रहेगी। टमाटर डालने के बाद में डाल देना थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, साथ में आपको लेनी है तीन चम्मच भरकर मेयोनीज़, फिर जितना ज़रूरत है, जितनी आपने वेजिटेबल्स ली हैं। ओवर नहीं करना है, बट ऐसे करना है कि जब आप उसको मिक्स करेंगे ना तो मेयोनीज़ अच्छे से होनी चाहिए और इतना नहीं होनी चाहिए कि वो अलग दिख रही है और सब्जियां अलग दिख रही हैं, तो ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए। तो थोड़ा डाल के भी आप इसको मिक्स करके देख सकते हो। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। अच्छा, जो लोग अनियन खाते हैं ना वो लोग इसमें अनियन डाल सकते हैं। अनियन को भी आप इस तरीके से छोटा छोटा कट कर लेना और फिर आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार है। ये देखिए इसी तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। थोड़ा सा आपको इसे थिक रखना है। वाइट या ब्राउन ब्रेड लेनी है। आपको क्या करना है, टमाटो सॉस आपको लेना है और दोनों ही ब्रेड पर इस तरीके से आपको उसकी एक थिन लेयर लगानी है, ज़्यादा नहीं लगाना है। और ये जो सब्ज़ी मेयोनीज़ का मिक्सचर है इसे भी आपको इस तरीके से इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देना है।
और जो दूसरा ब्रेड स्लाइस है ना, वो भी आपको इसे इस तरीके से इसके ऊपर रख देना है। हल्का सा आपको प्रेस करना, उसके बाद में तवे पर बटर लगाकर आपको इसे सेक कर तैयार करना है। इसे सेकते वक्त ना हल्का सा इस तरीके से प्रेस कर दोगे ना तो जो वेजिटेबल्स है, मेयोनीज़ है ना, वो अच्छे से इसमें सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर दोनों ही साइड से सेक कर हमने तैयार कर लिया है। फास्ट फॉरवर्ड मैं इसलिए दिखा रही हूँ वरना वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। तो यहाँ पर ये दूसरा ब्रेड भी हमने इस तरीके से सेक कर तैयार कर लिया है। ये देखिए, अब इसे हम कट करके दिखा देते हैं। अच्छा, ये वाली सैंडविच ना लंच बॉक्स में रखो या फिर आप कहीं जा रहे हैं तो वह बना कर ले जा सकते हैं, या फिर घर में ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हो। वेजिटेबल्स बच्चे बड़े अच्छे से खा लेंगे, अलग नहीं करेंगे वेजिटेबल्स को, और Healthy तो ये है ही। बस आप चाहें तो वाइट ब्रेड की जगह ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं। और फ्रूट्स आप बच्चों के हिसाब से जो भी उन्हें पसंद हो वो आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर तैयार हो गई है हमारी वेज ayoneese sandwich. देखिए, बच्चे हो या बड़े, जो भी वेजिटेबल्स से बचते हैं ना, तो मैंने जितनी भी चीज़ें बताई ना मोस्टली उसमें वेजिटेबल्स हैं जो आराम से खा सकते हैं। यहाँ पर आपको लेना है पानी, तो आपको ना पानी ज़्यादा अमाउंट में लेना है। तो यदि आप एक कप भी मैक्रोनी बना रहे हैं ना, तो कम से कम दो से ढाई गिलास पानी ले लेना। नमक डालना उसमें, थोड़ा सा ऑयल डाल देना उसमें, आधा चम्मच जितना, और उसे आप गर्म होने देना। फिर आपको इसमें लेनी है मैक्रोनी। तो यहाँ पर ये मैंने दो कप मैक्रोनी ली है। ध्यान रखना पानी अच्छे अमाउंट में ले लेना और ढक देना आप इसे, और इसे आप पहले लो फ्लेम पर होने देना। तब तक हम यहाँ पर सब्जियाँ तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिए शिमला मिर्च, साथ में हमने लिए हैं दो टमाटर, तो कट कर लेते हैं। यहाँ पर सब्जियाँ तैयार हैं। अब मैक्रोनी को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से ये हो गई है। इस टाइम पर ना फ्लेम को आप बंद कर देना और पाँच मिनट के लिए इसको ढके रहने देना। ये और भी अच्छे से फूल जाती है। इसे ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इसमें एक उबाल आने लगे ना, गैस को बंद कर देना और पाँच मिनट के लिए ढक देना। तो यहाँ पर इसे चेक भी कर लेना। तो ये देखिए हो गई है अच्छे से। आपको क्या करना है, इस तरीके से कुछ भी आप छलनी वगैरह कुछ भी ले लेना और उसमें इस तरीके से कर देना और तिरछा करके आप इसको एक साइड में रहने देना ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी अलग बर्तन में हो जाए। कढ़ाई में आपको लेना है दो चम्मच तेल, गर्म होने देना। शिमला मिर्च आप इसमें डाल देना। अच्छा, जो लोग प्याज खाते हैं ना और प्याज डालना चाहते हैं ना, तो फिर आप उसे कट करके शिमला मिर्च से पहले डाल देना, फिर बाद में आप इसमें शिमला मिर्च डालना। तो हो गई है एक मिनट के लिए शिमला मिर्च को भूनने के बाद में टमाटर आप इसमें डाल देना। सब्जियों को ना ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। फ्लेम को रखना लो टू मीडियम और ये जल्दी हो जाए उसके लिए आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना और ढक देना दो तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर। फिर आप इसको चेक करना। तो देखिए अभी इसमें टमाटर का जो पानी वो है, तो फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा देना। तो जो पानी है उसको थोड़ा सा आप ड्राई कर देना।
तो यहाँ पर ये सब्ज़ियाँ तैयार हो गई हैं, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, ऑयल इससे अलग हो गया है। इसमें डालना आप टमाटो केचप या सॉस, तो वो आपको इसमें डालनी है दो से तीन चम्मच, जो रेगुलर स्पून होती है ना, उससे भर के आप इसमें डालना। और इसके बाद में आपको लेनी है यहाँ पर रेड चिली सॉस, तो वो भी आपको एक चम्मच भर कर लेनी है। यहाँ पर जाएगा इसमें थोड़ा सा ये बटर और साथ में थोड़ा सा ये काली मिर्च पाउडर अच्छा लगता है, और लाल मिर्च पाउडर, दोनों ही आपको वन थर्ड स्पून लेने हैं। आप यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस भी ले सकते हैं। तो सभी चीज़ों का आप हल्का सा मिक्स कर लेना। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार है। सॉस डालने के बाद में ना आपको इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, ध्यान रखना है। और अभी ना हम इसमें नमक डाल देंगे जितना हमारी मैक्रोनी है उसके हिसाब से, बट ज़्यादा नहीं डालनी क्योंकि जितनी भी सॉसेज वगैरह हमने इसमें यूज़ किए ना सभी में नमक होता है, तो कहीं ज़्यादा ना हो जाए, बाद में आप ऐड कर सकते हो। तो इसमें हम डाल देंगे सभी मैक्रोनी और अब आपको इसे सिंपली मिक्स करना है, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत इसमें नहीं होती है। तो अब आप चाहें तो यहाँ पर इसमें चीज़ को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं और चाहें तो आप इसमें मेयोनीज़ डाल सकते हैं। तो हम इसमें डालेंगे मेयोनीज़, तो वो हम डालेंगे दो चम्मच जितना, या जितना आपको पसंद हो, ज़्यादा नहीं डालना, दो चम्मच काफ़ी रहते हैं। और बस आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए बस आपको गैस को बंद कर देना है। तो यहाँ पर ये तैयार हो गई है हमारी vegmacaroni. तो मैक्रोनी भी बहुत बच्चे ले जाते हैं या फिर आप घर में बच्चों के लिए बनाते हैं। तरीके से ट्राई ज़रूर करना, ये सभी को बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर तैयार हो गई है हमारे अलग-अलग छः तरह के लंच बॉक्स की रेसिपीज़। आपको जो भी पसंद आए कमेंट करके बताना, और आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.